बाद पेशेंट दोस में आ गई थी और बाक्षित कर रही थी शे गंटे बाद से उसको पीने के लिए पानी वगरा दिया गया जितना पहले मुमेंट हो रहा था नहीं है तो घर के लोग माता जी को कुछी भी तो इसको बीमारी का नाम पता है क्या करते हैं इसको है हेमी फैस लस्पाज म करते हैं यह वह तिए बहुती रेयर भी है और इसका इलाज भी सब जगह संभव नहीं होता है इसके का रवए परिशानी हुते है घरा तो इसके लिए को सरजरी सबसे सही सबसे अच्छा इलाज है ठीक है बंचा सरजरी है तो मैं यह नहीं कर सकते कि कोई खत्रा नहीं लेकिन मैं यह सरजरी करता हूं मैंने पहले भी किया हुआ है भगवान की गिर्पा से सबको अच्छा होता है ठीक है सरजरी के बाद फिर से एसा ही वीडियो बनाएंगे ताकि लोगों को बतला सकें कि इससे इंप्रुमेंट होता है ठीक है तो कितनी उमर से हो रहा है यह चार साल की उमर से पिछले चार सालों से तब साधी हो गई थी साधी के बाद सुरू हुआ या पहले लगभग हर मिनट हो रहा है एक मिनट में द सब्सक्राइब को आफिक बहुत है यह थी जाग़ा फिर वी बर्दास्ट करती है तक्लीफ को समझ सकता हूं मैं ऐसे पेशेंट कई सारे देखा हूं लोगों को लोगों की दिकत को मैं समझता हूं ठीक है तो बहुत जादा गिर्ट इफिर वह तो सबके साथ जाने आने में बात यह करने में तो प्रूम मैं ऐसा लगता ही रहने का इनिमठ करता है ठीक है चलो फिर सरजरी के बाद कल या परसों कल तो थोरा दर्द होगा दो तीन दिन के बाद फिर एक वीडियो बनाएंगे ठीक है ताकि लोगों को बतला सकें कि इस तरह की बिमारी का इलाज है सरजरी से लोगों का अच्छा होता है है और अधिको काट कर उसके बाद ब्रेन में अंदर में खुन की नली और नर्व जो एक दूसरे के आसपास होते हैं खुन की नली और नर्व के बीच की दूरी को बढ़ा दिया जाता है उसके बीच मेहना वह सफेद वाला नाव है और लाल वाला खुन की नली है ठीक है हम उस दोनों के बीच में के टेफलन पैच डालने वाले हैं ठीक है तरजरी लगभग चार घंटे चली और यह सरजरी के आठ घंटे बाद की का वीडियो है तो कितना दिन हो गया है सरजरी का तीन दिन हुआ है ठीक हो अब पुरी तरह से ठीक हो गया है ना ठीक है और यह सरजरी का निशान है ठीक है आज घर जा रहे हैं और अगले सब्ता आकर सिलाही निकलवाना है ठीक है झेश है और जाद करते ही तीकчноर जब शबियासर हे भीतेर मत्या बजेंड़ के शहेढ़िवाने है के ब्सकंवाब PER